सोमवार को कामठी तालुका में हुए समीक्षा बैठक में मंत्री सुनील केदार के सामने कांग्रेस प्रदेश महासचिव सुरेश भोयर ने विधायक टेकचंद सावरकर को तीखी बहस करने का वीडियो वायरल होने के बाद विधायक टेकचंद सावरकर ने मंत्री सुनील केदार के खिलाफ सभागृह में हक्क भंग प्रस्ताव रखने की बात कही, जिनसे बात की है हमारे संवाददाता अमित वांद्रे ने।
कामठी तालुका के समीक्षा बैठक में विधायक टेकचंद सावरकर जी के साथ अभद्र व्यवहार किया गया है, गाली गलौज के साथ बात की गई है। आ, हमारे साथ बात करने के लिए टेकचंद सावरकर खुद मौजूद है। सर, कल कामठी तालुका की समीक्षा बैठक हुई और आपका आपके साथ अभद्र व्यवहार किया गया है, क्या कारण था? सुरेश भोयर की तरफ से कहा गया है कि आप विकास कार्य के लिए अड़थड़ा निर्माण कर रहे थे, इसके कारण उन्हें वो हाइपर हो गया और वो बात हो गई।
देखिए, कल शासकीय बैठक थी, माननीय मंत्री सुनील केदार साहब ने रखी थी। मैं उसमें बैठक में गया, मैं दस मिनट लेट गया, मगर वहाँ बैठक की व्यवस्था मैं देखा तो पूरा कांग्रेस का मेळावा मेरे को दिखा। मैं साइड के सीट पे जाके बैठा, दो विषय वहाँ हो गए। उसके बाद में तालुका तहसीलदार ने मेरा स्वागत करने के लिए आए। मैंने बोला कि कोविड होने के वजह से मैं ये स्वागत स्वीकार नहीं करता और मैंने मंत्री महोदय से विनती किया कि माननीय मंत्री जी, मेरे को कुछ दो विषय में बात करना है। तो मंत्री महोदय ने बोला कि आपको आप बात कर नहीं सकते जब तक के हमारा आड़ावा बैठक होता नहीं, आप बात नहीं कर सकते। मैं बड़े माइक के तरफ गया तो उतने में सभी जो कांग्रेस के पदाधिकारी थे, सुरेश भोयर और सुनील केदार साहब मेरे आंख के ऊपर आए और बाकी कार्यकर्ता भी आए। सुरेश भोयर ने तो मेरे को गाली गलौज भी किया। ये क्यों किया ये उनका उनको मालूम है, मगर मैं प्रश्न उनको पूछना चाहता हूँ कि कामठी तालुका के तहसीलदार ने उनको दोनों को निमंत्रण दिया था क्या? सुनील केदार साहब की बैठक होंगी, मगर शासकीय प्रोटोकॉल के हिसाब से सुरेश भोयर कौन था? सुरेश भोयर की कौन से पद पे है? अवंतिका लेकुरवाड़े कौन से पद पे है जो सुनील केदार को घेर के बैठे थे? आज ये विकास की भाषा मेरे को नहीं पता है। मैं गए तीस साल से इस राजनीति में हूँ। मैं चार बार चुन के आया, मेरी मिसेस एक बार चुन के आया, मैं पांच बार चुन के आने वाला कार्यकर्ता हूँ। यदि मैं विकास मेरे को समझता नहीं तो मैं पांच बार जनता मेरे को चुन के देती नहीं। मैं तो ये प्रश्न पूछता हूँ सुरेश भोयर को कि तुमने इस पूरी जिंदगी कांग्रेस में गई, मगर तुम कभी चुन के आए नहीं और आ भी सकते नहीं, ये मेरा दावा है। एक ही बार वो चुन के आए, उनको हल्दी लग गई बीजेपी की कि कम से कम बीजेपी के तरफ से जिला परिषद मेंबर बने और बेईमानी करके कांग्रेस के तरफ से वो जिला परिषद अध्यक्ष बने। विकास क्या होता है ये तो देवेंद्र जी फडणवीस बता सकते हैं। विकास क्या होता है वो चंद्रशेखर बावनकुले साहब बता सकते हैं, हमारे नेता नितिन गडकरी साहब बना बता सकते हैं, निशा सावरकर बता सकते हैं कि जिस डीपीडीसी का पाने पौने दो सौ कोटि में कोटि की डीपीडीसी थी वो सात सौ अठहत्तर कोटि रुपए तक ले जाने का काम भारतीय जनता पार्टी ने की है। आज दो साल ये सरकार आई है, दो साल में कोई इरिगेशन, बांधकाम, प्रधानमंत्री सड़क योजना, ग्रामीण रूरल योजना, डीपीडीसी वो कम हो गई, मगर अभी तक पैसे देने का दो साल से कोई भी योजना में नाम नहीं। ये सरकार की नाकामी है। ये नाकामी छुपाने के लिए ऐसे प्रकार के व्यवहार विरोधी पार्टी का आमदार बोलेगा और हमारी पोल खुलेगी, ऐसा प्रकार का उनका नियोजन है, ऐसा मेरे को लगता है।
जब से चंद्रशेखर बावनकुले कामठी विधानसभा क्षेत्र से चले गए तब से कांग्रेस उसके अपना गढ़ कोशिश कोशिश कर रहा है कि वहाँ पे अपना अपना दबदबा बनाए रखे। ऐसा भी कहा गया है कि कामठी को सुनील केदार ने दत्तक ले लिया, ऐसा भी स्टेटमेंट आए, तो ये कामठी को कैप्चर करने के लिए किया जा रहा है ये सब चीज़?
देखो, चंद्रशेखर बावनकुले साहब कहीं गए नहीं, पार्टी ने उनको अलग जिम्मेदारी दी है और मेरे को चुन के लाने का सबसे बड़ा श्रेय चंद्रशेखर बावनकुले साहब का है। उन्होंने जो संगठन बनाए थे वो संगठन के माध्यम से ही 11 दिन में मैं वहाँ चुनाव लड़ा और 11 दिन के चुनाव में चुन के आया। आज कांग्रेस का क्या मंसूबा है मेरे को नहीं मालूम, मगर इनके मंसूबे पे आने वाले दिनों में पानी फेरने वाला है। मैं चंद्रशेखर बावनकुले साहब के नेतृत्व में, चंद्रशेखर बावनकुले साहब के मार्गदर्शन में और हम दोनों इस विधानसभा में रात दिन अपने कार्यकर्ता को, संगठन को बढ़ाने के लिए, विकास के काम करने के लिए हम लगे हैं और विकास के काम के माध्यम से इस विधानसभा को और चंद्रशेखर जी बावनकुले की विधानसभा करके ये साबुत रखने का काम टेकचंद सावरकर आमदार करके मैं करने वाला हूँ। ये कांग्रेस के क्या मंसूबे हैं, मैं उन, उनमें जाने वाला नहीं।
आपकी आने वाली भूमिका क्या होगी, क्योंकि एक, एक विधायक जनप्रतिनिधि को इस तरह से व्यवहार करना, उसके बाद आपने कहा कि सभागृह में हकभंग त्याग का एक प्रस्ताव लाओगे, क्या आपकी भूमिका रहेगी?
मेरी भूमिका सीधी है। भारतीय जनता पार्टी के हमारे जिला अध्यक्ष अरविंद जी गजभिये ने अभी यह जाहिर किया कि हम कलेक्टर कमिश्नर के पास तकरार करेंगे। तेरह तालुका में हमारे सब तालुका अध्यक्ष वहाँ तालुका तहसीलदार और थानेदार को निवेदन देंगे, सुनील केदार का निषेध करेंगे, सुरेश भोयर के ऊपर गुना दाखिल करने की मांग करेंगे। मैं सुनील केदार साहब के ऊपर सभागृह में हक्क भंग लाने के लिए मैं मेरे सभी पदाधिकारियों से चर्चा करके हक्क भंग लाने की भूमिका मेरी है।
तो ये तो थे विधायक टेकचंद सावरकर, जिन्होंने जो कल इंसिडेंट हुआ उसके बाद मंत्री सुनील केदार के ऊपर हकभंग आंदोलन, हकभंग प्रस्ताव लाने की बात कही है। कैमरा पर्सन दिनेश सातपुते के साथ अमित वांद्रे, MaharashtraTV24, नागपुर।